हेलो एवरीवन, जैसा आप सभी जानते हैं कि अभी Lok Sabha का सेशन चल रहा है और इस Lok Sabha के सेशन में कई चीजें निकलकर सामने आ रही हैं। जैसे अगर आपने पिछले एक सप्ताह में या उससे अधिक समय में Lok Sabha की कार्रवाई को अगर फॉलो किया है तो आपको कई सारी चीजें नई सुनने को मिल रही होंगी या काफी जानकारियां इसको लेकर आ रही हैं। अब एक जो जानकारी है या एक जो टॉपिक जो अभी काफी ज्यादा चल रहा है वो है एक्सपंक्शन ऑफ रिमार्क्स के बारे में, यानी कि जो बयान है, जो वर्ड्स, जो भाषण दिए जाते हैं, जो भाषण दिए जाते हैं अलग-अलग सांसदों के द्वारा, उनकी स्पीच में से कुछ वर्ड्स को हटाने की बात को लेकर, जिसको हम एक्सपंक्शन के नाम से जानते हैं कि एक्सपंक्शन ऑफ फ्रेजेज और वर्ड्स इन पार्लियामेंट। तो आखिर ये क्या होती है, इसमें एक्सपंक्शन पावर का कॉन्टेक्स्ट क्या है, किसके पास एक्सपंक्शन पावर है, कब ये की जा सकती है, क्या इसको लेकर कोई रूल्स है, क्या संवैधानिक इसको लेकर कोई प्रस्ताव है, Lok Sabha और Rajya Sabha में क्या होती है, क्या इसमें हमारे पास कुछ ऐसे वर्ड्स की सूची है या कोई आ, कोई वर्ड की सूची है कि किन वर्ड्स को हटाया जा सकता है, किन को नहीं हटाया जा सकता। तो ये सारे डायमेंशंस को हम लोग यहाँ पे कवर करने की कोशिश करेंगे। साथ में हम यह भी देखने की कोशिश करेंगे कि आज के समय में क्या यह रेलेवेंट है या नहीं है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहली बात यह है कि इसका कॉन्टेक्स्ट क्या है। कॉन्टेक्स्ट ये है कि Lok Sabha में जो Lok Sabha में जो लीडर ऑफ ऑपोजिशन है rahul gandhi, उनके कुछ रिमार्क्स थे प्रधानमंत्री के बारे में और बीजेपी के बारे में, जिसको बाद में जो स्पीकर हैं, अभी Lok Sabha में जो स्पीकर हैं ombirla साहब, उनके द्वारा, उनके ऑर्डर्स के द्वारा उन सभी वर्ड्स को रिकॉर्ड से हटा दिया गया है। रिकॉर्ड से हटाने का मतलब यह होता है कि सम, हमारे इस सांसद, हमारे इस संसद में, हमारे पार्लियामेंट में जो भी स्पीच दी जाती है उन सभी को एज इट इज रिकॉर्ड किया जाता है आगे के लिए, आगे के फ्यूचर रिस्पेक्ट, आगे के फ्यूचर को देखते हुए या फ्यूचर में उसके रेलेवेंस को देखते हुए उसको रिकॉर्ड की जाती है, ताकि सभी चीजें वहां पर मौजूद होगी, कब किस एमपी ने, किस मिनिस्टर ने क्या दावे किए थे, क्या बात कही थी, ये सभी ऑन रिकॉर्ड मौजूद होती हैं। तो अगर हम लोग बात करें, अगर हम लोग बात करें कि इस कॉन्टेक्स्ट में यह देखने को मिला कि rahul gandhi के जो रिमार्क्स हैं उनको हटा दिया गया। ठीक वैसे ही Rajya Sabha में जो चेयरमैन यानी कि जो इंडिया के जो वाइस प्रेसिडेंट हैं जगदीप धनखड़, उन्होंने लीडर ऑफ अपोजिशन मल्लिकार्जुन खड़गे की स्पीच में से जो वर्ड्स हैं उनको रिमूव कर दिया, उन पोर्शंस को हटा दिया जो प्राइम मिनिस्टर narendramodi और राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ इस संस्था के खिलाफ थे। तो उन वर्ड्स को हटा दिया गया था on the orders of Rajya Sabha chairman Jagdeep Dhankhar. तो इस कॉन्टेक्स्ट में हमें ये जानना है कि इसके पावर्स क्या-क्या हैं, कौन कैसे हटा सकता है, कब हटाया जाता है। तो देखो, पार्लियामेंट जो है एक रिकॉर्ड रखती है, जो भी चीजें बोली जाती हैं, जो भी चीजें होती हैं, उन सभी को रिकॉर्ड किया जाता है। और जो भी ऐसे वर्ड्स हैं जो डिफेमेटरी हो, यानी कि किसी के मान सम्मान के खिलाफ हो, जो इनडिसेंट हो या अनपार्लियामेंट्री और अनडिग्निफाइड हो, उन सभी को डिलीट कर दिया जाता है या हटा दिया जाता है रिकॉर्ड से। और इन सभी पर्पस के लिए Lok Sabha सेक्रेटेरिएट जो है एक कॉम्प्रिहेंसिव लिस्ट मेंटेन करता है। मीन्स जो, जो Lok Sabha है उसके सेक्रेटेरिएट के द्वारा एक कॉम्प्रिहेंसिव लिस्ट तैयार की गई है कि कौन-कौन से वर्ड्स अगर आप यूज करते हो तो उसको हटा दिया जा सकता है, उसको रिमूव कर दिया जा सकता है। ठीक है, तो इन वर्ड्स को हटाने की बात या उनको लेकर एक लिस्ट जो है वो हमेशा मौजूद होती है। अब देखो, अब यहाँ पे काम कैसे होता है कि अगर हम बात करें पहले तो कुछ वर्ड्स के एग्जाम्पल देख लेते हैं कैसे वर्ड्स कौन-कौन से हो सकते हैं। जैसे अगर 2022 में बात करें तो 2022 में कुछ नए वर्ड्स जो जारी किए गए थे, जो मीडिया में आए थे, उनमें वर्ड्स थे लाइक जुमला जीवी, बाल बुद्धि, covid spreader, abused, ashamed, betrayal, चमचागिरी। तो इस टाइप के वर्ड्स जो हैं वो आए थे। इसमें शकुनी नाम से वर्ड भी जो है वह आया था और इन सभी को हाउस की कार्रवाई से या एक्सपंज कर दिया गया था कि बाद में जो रिकॉर्ड बना उनसे हटा दिया गया। कुछ और ऐसे वर्ड्स या एक्सप्रेशंस को आप देख सकते हो, dodgy, drama, false, eye wash, fabrication, fraud, racist etcetera. तो ये कुछ वर्ड्स थे जिनको यहाँ से हटाया गया था 2022 में। तो ये वो ऐसे वर्ड्स थे इनको हटाया गया। तो अब इनको कौन हटा सकता है, किसके पास यह पावर है? तो अगर हम बात करें Lok Sabha की, तो Lok Sabha में जो स्पीकर हैं, जो एक स्पीकर हैं, उनके पास यह पावर होती है कि वह किसी वर्ड को हटा सकते हैं। वहीं पे Rajya Sabha में बात करें तो Rajya Sabha में जो चेयरमैन है, चेयरमैन के पास यह अधिकार होता है कि अगर कोई इनडिसेंट वर्ड्स का इस्तेमाल किया गया है, अनपार्लियामेंट्री शब्दों का इस्तेमाल किया गया है, तो उन अनपार्लियामेंट्री शब्दों को हटाया जा सकता है। ठीक है, अब देखो इसको लेकर रूल्स क्या है। चेयरमैन और स्पीकर दोनों के पास इसको लेकर पावर्स दिए गए हैं और यह पावर कहां से आए हैं? क्या ये कॉन्स्टिट्यूशन से है? नहीं, ये कॉन्स्टिट्यूशन नहीं बल्कि rules of procedure of Rajya Sabha and Lok Sabha के द्वारा दिए गए हैं। ठीक है, तो जो Rajya Sabha का रूल 261 है और Lok Sabha का रूल 380 और 381 है, उसके अनुसार चेयरमैन Rajya Sabha में उनके पास कौन सा रूल हो गया 261, और Rajya Sabha में हमारे पास 381 जो रूल है, 380 और 381, उसके अनुसार Lok Sabha के जो स्पीकर हैं वह उन चीजों को हटा सकते हैं। अगर हम बात करें कि स्पीकर्स के पास यह अधिकार होता है कि मान लेते हैं कि कोई ऐसे वर्ड हो जो नेशनल इंटरेस्ट के खिलाफ हो या दूसरे जो फॉरेन नेशंस हैं उनके साथ जो हमारे रिलेशंस है उनको अगर खराब कर सकता है, किसी डिग्निटरी जो है, जो बाहर से कोई डिग्निटरी आए हैं उनके खिलाफ अगर कोई डेरोगेटरी मार्क है या नेशनल सेंटिमेंट को हर्ट करने वाला हो, आर्मी को डिस्क्रेडिट करने वाला हो, तो इस टाइप के जो भी जो जो भी इस तरीके के जो वर्ड्स होंगे उनको हटाया जा सकता है और इसका पावर जो है वह स्पीकर और चेयरमैन के पास होता है। और ऐसे ही जो Rajya Sabha के साथ साथ अगर हम बात करें विधानसभा के स्तर पे, तो विधानसभा में भी जो वहां के स्पीकर होंगे उनके पास यह अधिकार होगा। तो ये तो हो गई कि कैसे उनको यह पावर मिलती है। अब दूसरी बात है कि क्या यह आज के समय में रेलेवेंट है। हमने देखा पावर तो है, पावर का इस्तेमाल स्पीकर और जो चेयरमैन है उनके पास है, बट आज के समय में इसको लेकर कहा जाता है कि यह बहुत ज्यादा रेलेवेंट नहीं है, यह जो रेलेवेंट बहुत ज्यादा नहीं है। अब ऐसा क्यों कहा जाता है इसको समझते हैं। देखो, आज के समय में हम देखते हैं कि यह एक डिजिटल वर्ल्ड है, यह एक डिजिटल वर्ल्ड है और डिजिटल वर्ल्ड में मान लेते हैं कि अगर कोई स्पीच किसी सांसद ने दिया है तो वह उस समय लाइव टेलीकास्ट हो रही होती है, उसकी कई वीडियो बन चुकी होती है, तो उस लाइव टेलीकास्ट की वीडियो ऑलरेडी सर्कुलेट हो चुकी होती है सोशल मीडिया वेबसाइट्स पे, अलग-अलग यूट्यूब चैनल्स पे, अलग-अलग माध्यमों से वो ऑलरेडी सर्कुलेट हो चुकी होती है। तो यह जो प्रोसेस है हटाने का, उसका रेलेवेंस सिर्फ यही रह जाता है कि पार्लियामेंट के रिकॉर्ड्स को आज से 10 साल या 20 साल के बाद अगर कोई पढ़ेगा और उस समय ने, उस समय वह जब देखेगा कि हाँ पार्लियामेंट में क्या बहस होती थी, तो उसमें यह वर्ड्स जो है वो हटे हुए नजर आएंगे, यह वर्ड्स हटाए जाते हैं। अब इसका प्रोसेस क्या होता है कि मान लेते हैं कि अगर स्पीच दिया गया, किसी सांसद के द्वारा स्पीच दिया गया है, तो इस स्पीच की जो कॉपी है वह और उसके साथ साथ जो वर्ड्स, जो अनपार्लियामेंट्री वर्ड्स यूज किए गए हैं, इसकी एक कॉपी जो है वो स्पीकर के पास जाती है। स्पीकर को बताया जाता है कि इन अनपार्लियामेंट्री वर्ड्स का इस्तेमाल किया गया है उस लिस्ट के अनुसार, और फिर स्पीकर उस पर फाइनल डिस्क्रिप्शन रखते हैं कि क्या इस वर्ड को हटाया जाना है, नहीं हटाया जाना है। तो ये लास्ट ऐसा नहीं कि ये ऑटोमेटिक ढंग से हट जाएगा, यह स्पीकर का डिस्क्रिप्शन होगा कि स्पीकर किस वर्ड को हटाना चाहते हैं, किसको नहीं हटाना चाहते हैं। तो this is the relevance of the remarks और the expunction of remarks in Lok Sabha और Rajya Sabha. Thank you very much for watching this and all the best. Thank you.